रविशंकर काफ़ी सारे सूडो साइंस का सहारा लेते हैं अपनी बातों को रखने के लिए। उसी चक्कर में उन्होंने चक्रा कुंडलिनी, यानी कि हमारे शरीर में कोई 109 चक्र है, उसमें से 7 प्रमुख चक्र है और ऑरा और इस प्रकार की बातें उन्होंने की है। उसका आज हम इसमें खंडन करना चाहेंगे। परंतु इससे पहले सभी मेरे प्यारे दोस्तों को मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरी चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस चैनल का प्रसार प्रचार करो, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम सनातन को उसके मूल रूप में सबके सामने लाना चाहते हैं, तार्किक बातें करना चाहते हैं। दूसरा, हम जब किसी का खंडन करते हैं, किसी आध्यात्मिक गुरु का या किसी मान्यता का, तो इसका बिल्कुल भी हमारा उद्देश्य यह नहीं होता है कि हम सनातन विरोधी है, हिंदू विरोधी है। हम सनातन को जिस प्रकार की मनगढ़ंत बातों से इन्होंने पूरा यहाँ पे इनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसका ही हम खंडन करते हैं। तो हम सच्चे Sanatani हैं और हमारी हमारी फ़र्ज मानते हैं कि हम सनातन को उसके मूल रूप में स्थापित करेंगे। आज दोस्तों मुझे बात करनी है चक्रों के बारे में, क्योंकि बहुत सारा चक्रों के ऊपर यहाँ पे सूडो साइंस चलता है। तो श्री श्री रविशंकर हो या अन्य कोई भी गुरु हो, चक्र को लेकर के बहुत सारा सूडो साइंस भारतवर्ष में स्प्रेड हुआ है। चक्रों को लेकर के बहुत ही बड़ी मनगढ़ंत बातें यहाँ पे फैलाई गई है। तो इस वीडियो में श्री श्री रविशंकर 7 चक्रों के बारे में बात, पहले तो वो 109 चक्रों की बातें करते हैं कि भाई 109 चक्र है और जहाँ पे नाड़ियाँ इकट्ठी होती है वहाँ पे एक चक्र बनता है, और ख़ास करके वो 7 मुख्य चक्रों के बारे में बात करते हैं। और उस चक्रों के ठीक न होने से हमको क्या समस्याएं होती है या उस चक्रों का ध्यान करने से हमें क्या लाभ होते हैं, इसके बारे में काफ़ी सारी मनगढ़ंत ये बातें करते हैं। सबसे पहले मेरे दोस्तों, अब सबको पता है कि muladhar chakra के बारे में बात करते हैं। ये कहते हैं कि जो गुदा प्रदेश है हमारा, उसके पास में ये muladhar chakra होता है और इसका लाल रंग होता है। अब देखिए <laughs> ये लोगों ने चक्रों के रंग भी दे दिए हैं, पंखुड़ियाँ दे दी है, और बाकायदा इस प्रकार से ये लोग मतलब बताते हैं कि जैसे चक्र, और वास्तव में वहाँ पे कोई चक्र है हमारे शरीर में और वो घूम रहा है और ऐसे कुर्र कुर्र करके आवाज़ कर रहा है, इस प्रकार की इनकी बातें होती है। लिटरली आपको ऐसा फील आता है कि शरीर में वास्तव में, अब देखिए पूरा शरीर हमारा चीर फाड़ कर दो, पोस्टमार्टम जब करते हैं तो कोई चक्र वास्तव में शरीर में से निकलता नहीं है। तो सबसे पहले ये बात करते हैं muladhar chakra की और बोलते हैं कि इसका लाल रंग है और लम मंत्र, मतलब सब चक्र के इन्होंने मंत्र भी डिसाइड करके रखे हुए हैं। और इनका दावा है कि अगर आपका, देखिए सभी चक्रों के ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा, वो बोले हैं कि वो आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे प्रतीक के तौर पे जो मुझे खंडन करना है या ये जो सूडो साइंस है इसमें, उसको डीबंक करने के लिए जो चीज़ें ज़रूरी है उसकी ही बात करता हूँ।
तो फिर ये बोलते हैं कि अगर मूलाधार में आपका बैलेंस नहीं है, muladhar chakra आपका ठीक नहीं है, तो आपके अंदर भय की भावना रहेंगी, आप डरे सहमे रहोगे, आप गुस्सा बहुत करोगे और आप में कहीं ना कहीं आत्मसम्मान की कमी होगी। तो इनका दावा है कि अगर आप यहाँ पे ध्यान करोगे ये चक्र धीरे धीरे खुलेगा, मतलब वास्तव में चक्र है और ये खुलेगा और फिर आप निर्भय हो जाओगे, आपका क्रोध कम हो जाएगा और आप में सेल्फ रिस्पेक्ट या आत्मसम्मान की भावना कहीं ना कहीं बढ़ जाएगी। तो ये इनका दावा है। उसी प्रकार फिर ये swadhisthan chakra जो नाभि के ये बताते हैं कि नीचे स्थित हैं, उसकी बातें करते हैं। उसमें बोलते हैं कि अगर ये चक्र किसी का ठीक नहीं है तो इंसान बहुत ही मतलब शर्मीली प्रकृति का होता है, उसमें गिल्ट होता है, अपराध भाव होता है, सेक्सुअली बहुत ही एक्टिवेट होता है और उसके अंदर मतलब गुस्सा और इस प्रकार की नकारात्मक भावनाएं ज़्यादा होती है। तो फिर दावा करते हैं कि अगर स्वाधिष्ठान आप ठीक कर लो तो फिर आपके अंदर कहीं ना कहीं ये जो चीज़ें हैं आपका गिल्ट चला जाएगा, आप लोगों के बीच अच्छे से बात कर पाओगे और आप एक अच्छे नागरिक बनोगे, अच्छे इंसान बनोगे। इस प्रकार की मनगढ़ंत बातें ये करते हैं। फिर बोलते हैं कि नाभि के ऊपर स्थित है मणिपुर चक्र और ये ठीक न होने से आपका विल पावर, संकल्प शक्ति, कंसिस्टेंसी, आत्मसम्मान की कमी, लोगों के प्रति शत्रुता, इस प्रकार के भाव होते हैं। तो इसको अगर ठीक कर लो तो आपका आत्मविश्वास बढ़ जाएगा, लोगों के प्रति प्रेम बढ़ेगा और आप कंसिस्टेंसी से, सातत्य से किसी भी काम को कर पाओगे। फिर anahat chakra की बात करते हैं जो कि हृदय चक्र के नीचे स्थित है। इसमें बोलते हैं कि आत्मविश्वास का जो अभाव होता है, प्रेम का अभाव होता है इंसान में प्रेम, तो अगर इस चक्र के ऊपर ध्यान किया जाए तो ये ठीक हो जाता है। फिर इसी प्रकार अब मुझे डिटेल में नहीं जाना है, विशुद्धि चक्र की बात करते हैं, फिर aagya chakra की जो कि यहाँ पे वो बताते हैं aagya chakra. फिर सहस्त्रधार जो लास्ट में सहस्त्रधार चक्र की बात करते हैं और इसमें बात करते हैं सहस्त्रधार में कि नास्तिकता, भय और भौतिक मटेरियलिस्टिक अगर कोई इंसान ज़्यादा है तो इस चक्र के ऊपर अगर वो ध्यान करेगा तो उसका ये सब ठीक हो जाएगा। उसके बाद एक ऊपर भी चक्र बताते हैं, मतलब सूक्ष्म शरीर में हमारे ये, ये इस प्रकार की बातें बहुत चलती है भारत के अध्यात्म में आजकल। सूक्ष्म शरीर, स्थूल शरीर, ठीक है, कभी प्रतीक के तौर पे इन सभी चीज़ों का हमने ही विकास किया था, परंतु आज इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। वो प्रतीक के तौर पे थे, सिंबॉलिक थे, पर ये लोगों ने क्या किया है, ये सूक्ष्म शरीर, स्थूल शरीर, चक्रा, नाड़िया, इन सब का उपयोग कर करके वो कहीं ना कहीं अपना धंधा चला रहे हैं। फिर श्री श्री रविशंकर ऑरा की बात करते हैं कि भाई ऑरा अगर किसी का ठीक नहीं है, ऑरा यानी कि इसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो बनाएंगे, परंतु ऑरा यानी कि ये लोग दावा करते हैं कि हमारे शरीर से दो दो तीन तीन फीट तक एक पूरा ऑरा रहता है, एक पूरा क्षेत्र रहता है और उसमें आपको अगर कोई रोग होगा फिजिकली स्थूल शरीर में तो पहले उस ऑरा में रोग आता है, इलनेस आती है और फिर आपके शरीर में मैनिफेस्ट करती है। ऐसी मन गढ़त बात है, कोई प्रूफ नहीं है, कोई एविडेंस नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अपना धंधा चलाने के लिए ऐसी बात ये लोग फैला रहे हैं। तो उसके बाद रविशंकर ये सब बातें करते हैं कि आप हमारा कोर्स कर लो art of living का और इसमें से हम आपके चक्रा ठीक कर देंगे, आपकी कुंडलिनी जाग जाएगी। तो बेचारे लोग इन सब बातों में आ जाते हैं और फिर ये लोग ठग लेते हैं। अब ये तो बात हो गई श्री श्री रविशंकर और art of living के चक्रा बिजनेस की। अब वास्तव में चक्रा क्या है और सनातन में चक्रा का किस प्रकार से उपयोग किया है उसके ऊपर मुझे दोस्तों बातें करनी है। तो चक्रा है नहीं ऐसा नहीं है, मतलब रियल वैसे अंदर नहीं है जैसे ये बताते हैं, पर देखिए भाषा भी प्रतीक है, मंदिर भी प्रतीक है, मूर्तियाँ भी प्रतीक है। इंसान यहाँ प्रति अब, अब आपको हर हर लोगों को यहाँ पे आप ऐसा नहीं बोल सकते कि आत्मा इधर आ। अगर किसी का नाम महेश है तो आपको महेश बोलना होगा, किसी का नाम सुरेश है तो आपको सुरेश बोलना होगा। किसी को आप आत्मा इधर आ, तू आत्मा इधर आ, ऐसे नहीं बोल सकते ना। प्रतीक के तौर पे, सिंबल के तौर पे हमें सब कुछ ऐसे हम डेवलप करते हैं सिविलाइजेशन में। तो चक्रा भी प्रतीक है। चक्रा इसलिए था कि आपके अंदर अगर इस प्रकार की भावना, जैसे ये वो लोगों ने दावा किया हुआ है कि अगर आपका muladhar chakra ठीक नहीं है तो आपके अंदर भय होता है, गुस्सा होता है, आत्मसम्मान की कमी होती है। तो ये मिसाल के तौर पे आपको बोल दूँ, हर एक चक्र के बारे में बात नहीं करूँगा। तो अगर आपके अंदर भय है, आपको निर्भय होना है तो आपको वहाँ ध्यान करना है। वहाँ कोई चक्र नहीं है, पर प्रतीक के तौर पे आपको मानना है, कुछ ना कुछ आधार तो देना होगा ना। मूर्ति पूजा भी यही है, परमात्मा तो चारों ओर है, पर एक मूर्ति में हम दिखाने की, कॉन्सेंट्रेट करने के लिए, एकाग्र करने के लिए ये प्रयास हम करते हैं। तो फिर लोगों को बोला जाता है कि भाई आप अपने ये जो muladhar chakra है उसके ऊपर ध्यान कीजिए और धीरे धीरे आपका गुस्सा कम होगा, आप में भय की भावना जाएगी, आत्मसम्मान की भावना बढ़ेगी। नेचुरली जब आप आधा आधा घंटा ध्यान करते हो, अपने किसी गुण के ऊपर काम करते हो, जो आपके अंदर कमी है उसके ऊपर काम करते हो, तो वो कमी कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाती है और आपके अंदर भय चला जाता है, आपके अंदर गुस्सा चला जाता है। तो इस प्रकार की जो बातें हैं उसके लिए चक्रास थे। तो वास्तव में अंदर कोई चक्र नहीं है। ये लोग तो ऐसा बोलते हैं कि अंदर ऐसे चक्र घूमते हैं, इसकी पंखुड़ियाँ खुलती है। यार श्री श्री रविशंकर, वर्ष 2024 में आप ये बातें कर रहे हैं। महर्षि महेश योगी के आप शिष्य हैं और आपसे ये अपेक्षा नहीं थी। वैसे भी आपके ध्यान, योग निद्रा ये सब अच्छा चल रहा है, पर इस प्रकार की बातों को आप उसके वास्तविक अर्थ में क्यों नहीं कहते समाज में? क्या आपका दायित्व नहीं है? तो दोस्तों चक्रा प्रतीक है, आपके कोई गुण नहीं है, आपके अंदर गुस्सा है, क्रोध है, तो आपको हृदय चक्र के ऊपर ऐसे प्रतीक के तौर पर रोज ध्यान करके अपना गुस्सा कम करना है, लोगों के प्रति प्रेम बढ़ाना है। जो भावनाएं आपके अंदर नहीं है उस भावनाओं को लाने के लिए चक्रा है। तो चक्रा प्रतीक के तौर पे है, अंदर कोई, इन लोगों ने तो क्या ये जो प्रतीक वाली बात थी इसको लिटरली चक्रा अंदर है और वो खुलता है, ये ऐसे हमारे ध्यान में आओगे, हमारे प्रोग्राम में आओगे तो आपका चक्रा इतने दिनों में खुल जाएगा, इस प्रकार के क्लेम ब्लेम ये मतलब तो ये नहीं है, इससे कहीं ना कहीं सनातन बदनाम होता है। तो चक्रा के ऊपर बहुत सारे लोग आपको ठग रहे हैं, बिजनेस चला रहे हैं, बहुत सारे मोटिवेशनल कोच है, मैं आपको बता दूं पूरी की पूरी उनकी यूट्यूब चैनल और उनका धंधा ही चक्रा के ऊपर चल रहा है। तो इन सबको हम डीबंक करते हैं, ये पूर्ण रूप से पाखंड है, किसी में भी हमें नहीं मानना है। और ये चक्रा बकरा वास्तव में अगर आपके अंदर प्रेम की कमी है तो प्रतीक के तौर पे अपने हृदय चक्र को देखो और प्रेम को बढ़ाओ, बाकी इस बातों में कोई वजूद नहीं है। Thank you so much for watching my channel. Thank you.